नमस्कार, आप सबका मेरे channel Bindaas cooking with Ritu में बहुत बहुत स्वागत है। पुलाव खाना और बनाना सबको बहुत अच्छा लगता है। तरह तरह के पुलाव बनाए जाते हैं। तो चलिए आज हम बनाते हैं टोमेटो सोया chunks pulav. बनाना बहुत ज़्यादा आसान है, cooker में बनाएँगे और एक एक दाना आप देखिए बिल्कुल अलग होगा, खाने में उतना चटपटा और टेस्टी भी होगा। इस पुलाव को बनाने के लिए हमें ज़्यादा सामान भी नहीं चाहिए। soya chunks जो हैं वैसे भी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, तो चलिए आज हम इन्हें पुलाव के अंदर इस्तेमाल करते हैं। इस पुलाव को बनाने के लिए मैंने एक गिलास बासमती चावल लिए हैं और उन्हें अच्छी तरह से धोकर 10 मिनट के लिए भिगो दिया है। साथ में थोड़ी सी सब्जियाँ मैंने काट ली हैं। एक कप soya chunks हैं, छोटे वाले हैं, मिनी soya chunks जो पुलाव के लिए स्पेशली होते हैं, उन्हें मैंने अच्छी तरह से उबाल कर और साफ़ पानी से धो लिया है। इसी तरह चावल का मैंने 10 मिनट बाद सारा पानी निकाल दिया है। अब हम एक प्रेशर cooker के अंदर सबसे पहले रिफाइंड ऑयल लेंगे। आप चाहें तो इसकी जगह देसी घी या बटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब इसमें तीन चार काली मिर्चें, दो तीन लौंग, दो छोटी इलायची, एक मोटी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो पत्ते तेज़पात के हम इसमें डाल देंगे। हाफ टी स्पून हम इसके अंदर जीरा डाल देंगे। जब सारी चीज़ें अच्छी तरह से एक मिनट के अंदर ही फ्राई हो जाएँगी तब हम इसके अंदर लंबा लंबा काटा हुआ प्याज ऐड कर देंगे। सामान का सारा डिस्क्रिप्शन मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगी, आप वहां से जाकर चेक कर सकते हैं। और आगे रेसिपी को बढ़ाने से पहले मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली सारी वीडियोस आप देख सकें। मुझे भी वीडियो बनाना और नई नई चीज़ों को ट्राई करना बहुत अच्छा लगता है, इसीलिए मैं रोज़ कुछ ना कुछ नई वीडियो लाने की कोशिश करती हूँ। अब हम इसके अंदर तीन चार हरी मिर्ची बीच में से स्प्लिट करके डाल देंगे और दो टेबलस्पून के लगभग अदरक, हरी मिर्च और गार्लिक तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से पीस कर ऐड कर देंगे। इससे इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। जब प्याज और अदरक और लहसुन अच्छी तरह से ब्राउन होने लगेंगे तब हम इसके अंदर एक कप के लगभग tomato purie डाल देंगे। क्योंकि हमें टोमेटो सोया चंक पुलाव बनाना है तो इसके अंदर हमें इसे काफ़ी सारे, मैंने दो बड़े बड़े टमाटर उनको अच्छी तरह से मिक्सी में पीस कर प्यूरी बना ली थी, वो ऐड की है। अब हम इस पर थोड़े मसाले डालेंगे। हाफ टी स्पून लाल मिर्च, हाफ टी स्पून dhaniya powder, half teaspoon हम इसमें garam masala डालेंगे और एक टीस्पून हम इसमें नमक डालेंगे। नमक और लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। वैसे इतने चावलों के लिए इतना नमक परफेक्ट है। जब अच्छी तरह से सारा मसाला भुन जाएगा और इसमें से थोड़ा ऑयल रिलीज़ हो जाएगा तब हम इसमें एक स्पेशल चीज़ डालेंगे, दो बड़े चम्मच देसी घी। आप इस बात को ध्यान रखें, कभी भी कैसे भी चावल बनाएं आप उसमें थोड़ा सा देसी घी डाल दीजिए, उससे जो है चावल जो है बहुत ज़्यादा खिले खिले बनते हैं और उनका एक एक दाना अपने आप अलग हो जाता है, साथ में बहुत अच्छा फ्लेवर भी आता है। और साथ में मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं soya chunks जो मैंने अच्छी तरह से बॉईल कर लिए थे। ये मिनी soya chunks हैं, बाज़ार में आराम से मिल जाते हैं। ये मैंने न्यूट्रेला के soya chunks इस्तेमाल किए हैं। soya chunks यूज़ करने से पहले हमें अच्छी तरह इन्हें उबाल लेना चाहिए और इसके अंदर थोड़ा सा जो पाउडर सा होता है उसे साफ़ पानी से धोकर अलग कर देना चाहिए। अब ये देखिए, ये जो इसका मसाला बनकर पुलाव का तैयार हुआ है, ये देखने में ही कितना अच्छा लग रहा है। अब हम इसके अंदर जो चावल हमने भिगो कर रखे थे वो डाल देंगे। ये एक गिलास चावल है जिसे मैंने 10 से 12 मिनट के लिए भिगो लिया है।
जितने चावल मैंने डाले हैं उतना ही मैं पानी डालूँगी, साथ में एक घूंट के लगभग पानी एक्स्ट्रा। अगर आप उतना ही पानी डालें तो भी, क्योंकि हम cooker में पुलाव बना रहे हैं तो हमें चावल के अकॉर्डिंग ही पानी डालना पड़ेगा। ज़रा सा भी पानी अगर ज़्यादा हो जाएगा तो चावल चिपक जाएँगे और अगर पानी कम रह जाएगा तो चावल कच्चे रह जाएँगे। तो इसलिए पानी आप अपने हिसाब से डालें। वैसे बासमती चावल के अंदर जितना चावल होते हैं उतना पानी परफेक्ट रहता है। हम सारी चीज़ों को एक बार अच्छी तरह से मिला देंगे और पानी में उबाल आने का इंतज़ार करेंगे। जब चावलों में उबाल आना शुरू हो जाएगा तो हम गैस का फ्लेम जो है फुल कर देंगे और ढक्कन लगाकर एक सीटी आने देंगे। तीन से चार मिनट के अंदर cooker के अंदर एक विसल आ जाएगी। बस हम दो मिनट के बाद ही गैस को बंद कर देंगे और इसे इसी तरह 10 मिनट तक ठंडा होने देंगे। जब विसल पूरी तरह अपने आप रिलीज़ हो जाएगी तब हम cooker खोल कर देखेंगे और हमारे बहुत बढ़िया tomato soya chunks pulao ready है। तो चलिए इस बात पर मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। अब हम इसके अंदर गार्निशिंग के लिए थोड़ा हरा धनिया डालेंगे और जो पलटा होता है उसकी बैक साइड से, ताकि चावल आपस में टूटे ना, क्यों अभी ये बहुत गर्म है तो इनके टूटने का खतरा ज़्यादा रहता है। तो आप चम्मच की बैक साइड से, यानी जो पलटा होता है उसकी बैक साइड से बिल्कुल हल्के हाथ से हमें चावलों को हिला देना है ऊपर नीचे, और उसके बाद हम cooker को पाँच मिनट के लिए दोबारा से बंद करके रख देंगे। जब पाँच मिनट के बाद हम cooker खोलेंगे तो हमारे पुलाव सर्व करने के लिए तैयार हैं। आप खुद ही देख सकते हैं टमाटर के कारण इनका रंग बिल्कुल लाल आया है। इसमें हमने बिल्कुल भी हल्दी का इस्तेमाल नहीं किया है क्योंकि टोमेटो पुलाव है तो इसमें हल्दी का कोई काम ही नहीं है। साथ में soya chunks जो हैं वो इसके फ्लेवर को चार गुना बढ़ा रहे हैं। और अब हम गार्निशिंग के लिए ऊपर से थोड़े से टमाटर कटे हुए और साथ में हरा धनिया जो है वो स्प्रिंकल कर देंगे। इससे चावल देखने में सुंदर लगेंगे और खाने में तो अच्छे बने ही हैं। अगर आप सबको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। अगर आप कोई और चीज़ चाहते हैं जो मैं आपको बनाकर दिखाऊं तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। और आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी इस बारे में आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। आप सबका मेरी वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। मैं आगे भी आपके लिए इसी तरह अच्छी अच्छी और नई नई वीडियोज़ लाती रहूँगी। Please like, share and subscribe my channel. Thank you.